Hello students, a very warm welcome to Clear Vision Classes CVC by KC. Okay, तो आज आप पढ़ने जा रहे हैं सब्जेक्ट आपका Miliatry Science, BSc BA 3rd Year वाले बच्चों के लिए है ये यूनिट। और जो बुक है आपकी, बुक का नाम है एवोल्यूशन ऑफ स्ट्रैटेजिक थॉट। और आपका जो फर्स्ट चैप्टर है Upto World War 1, हम उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। उसी का एक सब टॉपिक है sun tzu GUERRILLA WARFARE. Guerrilla warfare का मतलब होता है छापामार युद्ध, ठीक है। तो संतजू का छापामार युद्ध जो है हम उसके बारे में आज बात करने जा रहे हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ कि अगर आपको इसका बेस्ट तरीका जानना है कि आप कैसे पढ़ाई कर सकते हैं इस वीडियो के थ्रू, तो I would like to advise you कि आप पहले तो इस वीडियो को पहले देख लें, ठीक है, पूरी वीडियो समझ लें कि क्या है इस वीडियो में, क्या था इस कहानी में, ठीक है। उसके बाद आप क्या करेंगे, डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, वहाँ पर लिंक है, ठीक है, वहाँ पर मैंने नोट्स का लिंक दिया है, आप उसको देख के फिर नोट्स बनाएं, ठीक है, आपके लिए बहुत सही रहेगा। इससे इससे क्या रहेगा कि आप समझ गए हैं चीज़, उसके बाद अपना नोट्स खुद की लैंग्वेज में भी बना सकते हैं। और अगर और आपको अपनी मतलब अपनी लैंग्वेज में थोड़ा बहुत एडिशन करना होगा तो आप यहाँ के नोट्स से एडिशन कर सकते हैं। तो ये आपकी आपके ऊपर है, ठीक है। तो मैंने आपको तरीका बता दिया। डिस्क्रिप्शन में लिंक जो है वो इंग्लिश हिंदी दोनों नोट्स के लिए मिल जाएगा, तो प्लीज़ जाके वहाँ पर क्लिक कीजिए उनको और वहाँ से आप नोट्स आपको मिल जाएंगे। वरना वीडियो में जो लेना चाहते हैं वो वीडियो से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आपकी मर्जी है, ठीक है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। Explain the thoughts on Sun TZU's GUERRILLA WARFARE. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब कहने का ये है कि आप अपने विचारों को व्यक्त करें संतजू के छापामार युद्ध पर, यानी कि छापामार युद्ध जो है संतजू का, हम हमें उस पर अपने विचार जो हैं उस पर स्पष्ट करने हैं, उस पर बताने हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात मैं आप करना चाहूँगी इंट्रोडक्शन पार्ट की। इंट्रोडक्शन में सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कि भाई संतजू था कौन, कहाँ का रहने वाला था, वो किस तरह का इंसान था या कैसा था, उसकी एक पर्सनालिटी के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो जो संतजू था वो एक प्रोमिनेंट चाइनीज़ मिलिट्री थिंकर था। इसका मतलब क्या है, एक चीनी प्रमुख चीनी सैन्य विचारक था वो, समझ रहे हैं। प्रोमिनेंट मतलब प्रमुख हो गया, चाइनीज़ मतलब चीनी हो गया, मिलिट्री मतलब आपका सैन्य हो गया और थिंकर मतलब विचारक हो गया। प्रमुख चीनी सैन्य विचारक, क्लियर हो गया। संतजू जो था वो china का रहने वाला था और एक प्रमुख सैन्य विचारक था, ठीक है। सेकंड पॉइंट कहता है कि उसने एक बुक लिखी थी the art of war, उसी में उसने अपने फेमस, उसकी बुक जो थी वो काफ़ी फेमस हुई थी बाद में, ठीक है, उसी में उसने अपने जो आइडियाज़ हैं war के ऊपर उसने उसमें लिखे हुए हैं। तो इसमें इन्होंने लिखा हुआ है the profound ideas rendered in his famous book the art of war. तो इंग्लिश वाले बच्चों के लिए अगर इसको ईजी लैंग्वेज में बोला जाए तो आप लिख सकते हैं अपने क्वेश्चन पेपर में जाके, जब क्वेश्चन आता है ये वाला तो आप उसमें आंसर लिखेंगे जाके, he expressed his thoughts in his famous book the art of war, ठीक है। कौन से थॉट्स उसने, मिलिट्रिकल थॉट्स, क्लियर हो गया। अब आते हैं थर्ड पॉइंट पे।
In his thoughts of war he given important, देखिए इसमें एक चीज़ याद रखने वाली है, philosophical, practical, psychological and leadership. ये तीसरा पॉइंट ये कहता है कि फिलोसफिकल, प्रैक्टिकल, साइकोलॉजिकल और लीडरशिप एक्सपेक्ट्स जो थे उसके लिए, ठीक है, वो उसने उनको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी थी। फिलोसफिकल का मतलब, फिलोसफिकल का मतलब आपका होता है दार्शनिक, ठीक है, प्रैक्टिकल मतलब व्यवहारिक, साइकोलॉजिकल मतलब मनोवैज्ञानिक और लीडरशिप मतलब नेतृत्व। यानी कि इन चार गुणों को उसने जो है अपना, इन पहलुओं को एक्चुअल में इनके सभी पहलू जो हैं उनको उसने सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी है या सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण स्थान प्रदान किया है। समझ आ गया होगा, मतलब उसके लिए ये चार पॉइंट्स जो थे वो बहुत इंपॉर्टेंट थे और इन्हीं को उसने इंपॉर्टेंस दी है। तो ये बहुत ही ईजी लैंग्वेज में बता दिया। अभी क्या है कि अब हम बात करेंगे कि संतजू के थॉट्स क्या थे रिलेटेड टू war, मतलब उसके क्या विचार रहा रहे थे war से रिलेटेड। देखिए सबसे पहला पॉइंट ये है कि जो war है उसको उसने एक मेजर टास्क बोला है, ठीक है। हिंदी वाले बच्चों के लिए अगर मैं बोलूँ तो एक वृहद कार्य, ठीक है, अपने राज्य का एक वृहद कार्य बोला गया है। मेजर टास्क मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट टास्क या सबसे बड़ा टास्क कह सकते हैं पूरे स्टेट का, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग war जो है वो एक मेजर टास्क तो है स्टेट का, लेकिन उसके साथ ही साथ ये आपका जीवन और मृत्यु का एक प्रदेश है, सुरक्षा और विनाश का मार्ग है, ठीक है, सुरक्षा, सुरक्षा और विनाश का मार्ग है। और इसको इसीलिए इसका जो अध्ययन है वो काफ़ी सतर्कता से किया जाना चाहिए, यानी कि बहुत करना चाहिए। तो इस मतलब क्या हो गया, war जो एक बहुत ही राज्य का वृहद कार्य है, मेजर टास्क है, जो कि लाइफ एंड डेथ यानी कि जीवन और मरण, ठीक है, यानी कि आपका मृत्यु और जीवन जो है उसके बीच का एक लैंड है, उसके बीच की एक जगह है, ठीक है। पाथ ऑफ प्रोटेक्शन डिस्ट्रक्शन है। पाथ ऑफ प्रोटेक्शन और डिस्ट्रक्शन का मतलब क्या होता है, सुरक्षा और विनाश का मार्ग है, ठीक है। और इसको हमें बहुत ही केयरफुली करना चाहिए, पढ़ना चाहिए या फिर आगे बढ़ना चाहिए। ओके, अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। उसके लिए एक्चुअल में ऐसा था कि अगर आप मिलिट्री डिस्कशंस को बहुत ज़्यादा टाइम तक लेके चलते हैं और दूसरी चीज़ आप विदाउट प्रॉपर ट्रेनिंग आपने war को छेड़ दिया जाके, ठीक है, आपने युद्ध छेड़ दिया जाके, तो ये बेवकूफ़ी होगी आपकी, क्लियर हो गया। तो ये इनका पॉइंट, ये वाला पॉइंट ये कहता है। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। ये कहता है कि अगर उसके लिए क्या था एक्चुअल में कि आप स्ट्रैटेजिक जो है, मतलब उसके लिए ये था कि वास्तविक युद्ध से पहले, ठीक है, स्ट्रैटेजी और आपकी टैक्टिक्स जो है, ठीक है, वास्तविक युद्ध से पहले आपका जो स्ट्रैटेजी और टैक्टिक्स हैं वो हमेशा सीरियसली जो है और इंटेंसली जो है आपका एनालिसिस उसका होना चाहिए। यानी कि क्या कहना चाहता है, उसके विभिन्न पहलुओं को गंभीरता और तीव्रता से, ठीक है, सैन्य की विश्लेषण, सैन्य विश्लेषण करना चाहिए। समझ रहे हैं ये चीज़, मतलब ये कहना चाहता है कि अगर वास्तविक युद्ध से पूर्व पहले जो पहले जो आप एक्चुअल में war लड़ने वाले हैं उससे पहले आपकी जो स्ट्रैटेजी और टैक्टिक्स है, यानी कि सामरिकी और समरतंत्र जो है आपका, उसका प्रॉपर एनालिसिस होना चाहिए, प्रॉपर उसको उसके पहलू जो हैं, अलग-अलग पहलू हैं, उनको गंभीरता और तीव्रता से जो है आपका विश्लेषण होना चाहिए। क्लियर हो गया, ये वाला पॉइंट ये कहता है। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। इसके लिए लॉन्ग टर्म war जो है वो अनप्रॉफिटेबल है, मतलब उसके लिए संतजू के लिए लॉन्ग टर्म war जो है वो फ़ायदेमंद नहीं है, बिल्कुल भी फ़ायदेमंद नहीं है। अब नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। He considered the war of desert. देखिए china कैसा है आप सब जानते हैं, china एक धोखाधड़ी वाला देश है, तो उसके जो सैन्य विचारक थे वो भी कुछ इसी तरह के दिमाग रखते थे। शायद यही यही चीज़ उनकी आगे अभी तक चलती आ रही है। मतलब कहने का ये है कि ये भी कैसा था, ये पता है डिसेप्शन को समझता था कि एक डिसिसिव एलिमेंट, मतलब डिसेप्शन मतलब होता है धोखाधड़ी को एक you know decisive element समझता था, यानी कि रिजल्ट आने का जो मेन कारण है वो उसको धोखाधड़ी को समझता था। मतलब ये होता था कि दो लोग गए, ठीक है, war में, वो सेम प्रिपरेशन के साथ आएंगे, वो सेम सेम जोश के साथ आएंगे, सेम सारी वो टैक्टिक्स वगैरह अपनाएंगे, लेकिन ये समझता था कि इसमें जीतेगा कौन, इसमें जीतेगा वही जो सिर्फ धोखाधड़ी करेगा, विदाउट धोखाधड़ी आप जीत नहीं सकते। तो इसीलिए वो डिसेप्शन को यानी कि धोखाधड़ी को ही डिसिसिव एलिमेंट मानता था war का। और उसका ये भी कहना था कि समस्त युद्ध जो है आपका वो समस्त समस्त युद्ध जो युद्ध की जो क्रियाएं हैं वो सारी की सारी धोखे पर आधारित होनी चाहिए या धोखे पर आधारित हैं। तो इंग्लिश में क्या बोलेंगे हम इसे, all war actions is based on deception, ठीक है, डिसेप्शन is धोखाधड़ी, ठीक है, सारे के सारे war एक्शन जो हैं वो धोखाधड़ी पर बेस्ड होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, देखिए अब आपको मैं ये बताऊंगी कि धोखाधड़ी को वो किस वे में करता था, ठीक है, क्या करता था। देखिए वो समझता, वो उसका ये मानना था, वो कंसिडर करता था ये चीज़ कि अगर हम वो दिखाएं जो चीज़ नहीं है तो हम शत्रु को क्रश कर सकते हैं, उसको ख़त्म कर सकते हैं, उसको दबोच सकते हैं और उसका विनाश कर सकते हैं। क्लियर हुआ? मतलब क्या इसका कहने का है, अब आप ये चार पॉइंट्स आपको, तीन पॉइंट्स आपको समझाऊंगी, उसके बाद आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि किस तरह की धोखाधड़ी ये करता था। देखिए वो क्या करता था सबसे पहले कि अगर वो अटैक के लायक है, यानी कि वो दूसरे दूसरे जो आपका शत्रु है उस पर अटैक करने के लायक है, तो इस तरह से प्रिटेंड करो वहाँ पर कि भाई मैं अटैक करने लायक नहीं हूँ, मतलब मैं बेचारा हूँ, समझ रहे ये चीज़, मतलब आप ऐसे ऐसे प्रिटेंड करिए, आप ऐसे दिखावा करिए कि मैं अभी हम उस लायक नहीं हैं, ठीक है। तो यानी कि आप अटैक करने के लिए लायक हैं, बट आप ये दिखा रहे हैं कि आप अटैक करने लायक नहीं हैं, मतलब आपकी शत्रु सेना अगर आ गई तो आप फुली रिचार्ज्ड हैं और आप उन पर डबल जो है उनको धोखा दे सकते हैं इस चीज़ से, ठीक है। मतलब वो तो ये समझ रहे हैं कि भाई ये तो रेडी नहीं है, हम इन्हें ख़त्म कर सकते हैं आगे, बट वो जब आएंगे तो उनके साथ ही धोखाधड़ी हो जाएगी और वही खत्म होंगे एक्चुअल में लास्ट में, क्योंकि आप तो पूरे फुली रेडी थे, ठीक है, उनका आप इस बेवकूफ़ी का फ़ायदा उठाएंगे। क्लियर हो गया? तो ये चीज़ फर्स्ट पॉइंट कहता है। सेकंड पॉइंट क्या कहता है कि जब हम आर्मीज़ को यूज़ करने जा रहे हों तब हम शत्रु को क्या दिखाएंगे कि हमारी आर्मीज जो है वो इनएक्टिव हैं, वो वो रेडी नहीं है काम करने के लिए, ठीक है। ये सेकंड पॉइंट हो गया। थर्ड पॉइंट क्या कह रहा है, जब हम पास हों शत्रु के, ठीक है, तो हमें क्या दिखाना है कि हम दूर हैं उनसे, और जब हम दूर हैं उनसे तो हमें ये दिखाना है कि हम उनके पास हैं। क्लियर हो गया?
ओके, अब आते हैं, ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी कि वो किस तरह से धोखाधड़ी के काम किया करते थे, क्या उनके क्या तरीके थे धोखाधड़ी के, ठीक है। आप समझ सकते हैं कि दिखाना कुछ और है और होना कुछ और है, मतलब हाथी के दांत दिखाने के कुछ और और खाने के कुछ और, वो वाला हाल है यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, उन्होंने क्या किया, एक ये भी चीज़ संतजू मानता था कि जो मिलिट्री लीडरशिप्स हैं और डिसिप्लिन जो है वह वो एक success जो है वो दिलाती है हमें जब भी हम war करते हैं, ठीक है। मतलब उसने ना क्या किया कि उसने अनुशासन, ठीक है, और कुशल सैन्य नेतृत्व को ही प्राथमिकता दी है युद्ध के सफल संचालन के लिए, समझ रहे हैं। तो इसका मतलब क्या होता है, ये कहता है कि अगर, ठीक है, अगर उसका मानना था कि युद्ध में सैन्य कमांडर जो होते हैं उनका नेतृत्व, उनका लीडर जो है, लीडरशिप जो है वो उत्तम गुणों से परिपूर्ण होना चाहिए, यानी कि उसमें उत्तम गुण होने चाहिए, है ना। और क्योंकि राष्ट्र शक्ति यानी कि जो नेशनल पावर है और उसका जो विनाश है वो या फिर समृद्धि प्रॉस्पेरिटी है या सिक्योरिटी है, सिक्योरिटी मतलब सुरक्षा है, ठीक है, इन सब का भविष्य जो है इन्हीं कार्यकुशलता पे लाई करता है, इन्हीं कार्यकुशलता पे निहित होता है, समझ रहे हैं चीज़। मतलब राष्ट्र का जितना भी नेशनल पावर है, डिस्ट्रक्शन है, प्रॉस्पेरिटी है, समृद्धि या सुरक्षा है, ये सब का सब किस पर आ, किस पर निर्भर करता है, सिर्फ और सिर्फ मिलिट्री लीडरशिप पे, ठीक है, उसको कौन लीड कर रहा है और किस तरह से लीड कर रहा है, तो इस चीज़ पे ये बैठता है, ठीक है। तो इसलिए उसके लिए लीडरशिप और डिसिप्लिन बहुत ही इंपॉर्टेंट था। बट एक और चीज़ इसके साथ, इसके साथ एक और देखिए क्या होता है कि डिसिप्लिन तो ठीक है, डिसिप्लिन एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट भले ही था उसके लिए, लेकिन वो दिमागदार तो था बहुत, है ना, मतलब धोखाधड़ी में तो नंबर वन था ही वो, है ना। तो उसका ये भी मानना था कि अगर मिलिट्री कमांडर्स को, ठीक है, डिसऑबे करना पड़ जाए कहीं पर ऑर्डर्स को, डिसऑबे मतलब अगर उसको अपने रूल्स जो हैं वो you know तोड़ने पड़ जाएँ या फिर युद्ध में आ, मतलब हित के लिए अगर उनको अवहेलना करने पड़ जाए, अवहेलना मतलब उसको कोई रूल है उसको तोड़ना पड़ जाए, ठीक है, तो वो चीज़ कहीं से भी गलत नहीं होगी अगर वो नेशनल इंटरेस्ट के अंडर आती है।
कोई चीज़
नेशनल इंटरेस्ट मतलब राष्ट्र के हित में आती है, समझ आ गए।
अगर राष्ट्र।
एंड इसके बाद जो है एक और वीडियो आएगी, उसमें आपका ये वाला क्वेश्चन पूरा कंप्लीट हो जाएगा, जिसमें और भी उसके मिलिट्रिकल थॉट्स हैं और भी उसमें कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको क्लियर करने हैं मेरे को। आ, उसके बाद ये जो है आपका क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। I hope you like the video, please do like, share and subscribe. Thank you so much.